यूं तो राजनीति के इतिहास में दीनदयाल जी का नाम उन अक्षरों से लिखा जाता है जिसे आने वाली पीढ़ी हमेशा से अपना आदर्श मानती रहेगी। लेकिन दीनदयाल जी को भी कुछ ऐसी दिक्कतें रहीं जिसके बारे में सबको जानना भी ज़रूरी है और राजनीति की इस दौड़ भाग में इन दिक्कतों का सामना कैसे उन्होंने किया, ये भी अपने आप में एक मिसाल है। कैसे उन्होंने कार्यकर्ताओं को रास्ते दिखाए और कैसे वो खुद जब स्टेज पर गए और बोलने के लिए कुछ नहीं था, उस वक्त उन्होंने कैसे उस हालात को संभाला। ऐसा ही एक किस्सा है, आपको बताते हैं। दीनदयाल जी ने बताया है कि हमारा कार्यकर्ता बचपन से ही संघ के कारण देश और दुनिया की समस्याओं से ज़्यादा अवगत रहता है। उस वक्त हम म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन भी नहीं जीतते थे, ग्रामीण स्वराज संस्थाओं में भी हमारे लोग नहीं थे, ना ही हमारा कोई विधायक था और ना ही सांसद। हमारे कार्यकर्ताओं को उस वक्त लोकल बातों का परिचय कम होता था, वो देश और दुनिया के बारे में ज़्यादा जानते थे। दीनदयाल उपाध्याय जी उस वक्त पार्टी के संगठन महामंत्री थे। एक साल के लिए जनसंघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी रहे। वो सबसे ज़्यादा प्रवास करने वाले नेता थे। सादगी और शुचिता के लिए वो मशहूर थे। उस वक्त दिल्ली के अजमेरी गेट की पार्टी कार्यालय को साफ रखने से लेकर बड़े-बड़े नेताओं से मिलने तक का सब काम उन्हें ही देखना पड़ता था। एक बार उन्नीस सौ सत्तावन में वो पूरे देश का भ्रमण करते हुए महाराष्ट्र के जिले अहमदनगर में गए।
यूं ही नहीं मैं मैं बन जाता हूं। रोज पहले किरण का छोर ढूंढने निकल जाता हूं। धूप छांव दिन रात की परवाह किए बिना बढ़ता जाता हूं। तब कहीं उस उम्दा अनुभव को दुनिया तक पहुंचा पाता हूं। यूं ही नहीं मैं रजनीगंधा बन जाता हूं।
अहमदनगर का रेलवे स्टेशन उस वक्त करीब सात से आठ किलोमीटर दूर था। उस वक्त के जनसंघ के जिलाध्यक्ष ने उन्हें रिसीव किया। दोनों तांगे में बैठकर आने लगे। दीनदयाल जी ने उनसे सारे कार्यक्रम के बारे में पूछा। उन्होंने बताया कि शाम छह बजे पब्लिक मीटिंग है और उससे पहले तीन बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस है। दीनदयाल जी ने पूछा कि पब्लिक मीटिंग में कौन-कौन बोलेगा, तो उन्होंने कहा कि पहले मैं बोलूँगा, मैं भूमिका बना दूंगा, फिर आप बोलना क्योंकि आपका भाषण मुख्य होगा। दीनदयाल जी ने पूछा कि आप क्या बोलेंगे, तो उन्होंने कहा मैं आर्टिकल तीन सौ सत्तर पर बोलूँगा, मैं एक झंडा एक राष्ट्र की बात करूंगा, मैं घुसपैठ की बात करूंगा, कच्छ बॉर्डर की असुरक्षा की बात करूंगा। ये सुनने के बाद दीनदयाल जी ने धीरे से कहा, ये सब विषय आप ले लेंगे तो मैं क्या बोलूंगा? तो जिला अध्यक्ष सोच में पड़ गए।
दीनदयाल जी ने कहा कि ऑल इंडिया विषय आप मेरे लिए छोड़ दें और आप स्थानीय समस्याओं पर बोलें जो मुझे मालूम नहीं है। जिला अध्यक्ष को कुछ समझ ही नहीं आया कि आखिरकार अब मैं क्या बोलूं, किस स्थानीय समस्या की बात करूं। तब दीनदयाल जी ने कहा कि हम स्टेशन से उतरकर आपके शहर में जा रहे हैं, ये कितना दूर है? उन्होंने कहा, आठ किलोमीटर दूर है। दीनदयाल जी ने पूछा कि ट्रेन टिकट की विंडो आपके शहर में है या नहीं? उन्होंने कहा, नहीं है। दीनदयाल जी ने कहा, अगर शहर में ही ट्रेन का टिकट लेने का इंतजाम हो जाए तो लोगों को कैसा लगेगा? उन्होंने कहा, अच्छा लगेगा। तब दीनदयाल जी ने समझाया कि ये लोकल दिक्कत है। फिर उन्होंने पूछा, आपके शहर में पानी कब आता है? उन्होंने कहा, चार दिन में एक बार आता है। दीनदयाल जी ने कहा कि पानी हर रोज आएगा तो लोग खुश होंगे? उन्होंने कहा, बिल्कुल खुश होंगे। तब दीनदयाल जी बोले, ये लोकल मुद्दा है जो लोगों की रोजमर्रा की जिंदगी से जुड़ा है। इस तरह लोकल मुद्दों की ट्रेनिंग का काम भी दीनदयाल जी को करना पड़ा और उनके साथ कार्यकर्ताओं के ऑल इंडिया आउटलुक को भी उन्होंने काफ़ी बेहतर किया। संघ और पार्टी की इस तरह की ट्रेनिंग की वजह से हर कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड से ताल्लुक नहीं भी रखने के बावजूद कार्यकर्ता के तौर पर सफल होकर आगे बढ़ने की कोशिश ज़रूर करता रहा है।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें फेसबुक पर। और ज्यादा जानकारी के लिए newsnasha की वेबसाइट पर जाएं। आपको टाइप करना होगा सिर्फ newsnasha.